Good morning friend, welcome back to my channel. और बताइए फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज है मंडे और टाइम हो रहा है इस टाइम सुबह के चार। और आज मेरी आंख जो है चार बजे खुल गई थी, तो मैंने टाइम देखा तो चार बज रहे थे। तो मैं लगभग पंद्रह मिनट तक और लेटी रही थी ऐसे ही, और पंद्रह मिनट बाद फिर मैं उठ गई हूँ। इस टाइम सवा चार का टाइम हो गया है और आप देख सकते हैं बच्चे सो रहे हैं, हस्बैंड भी सो रहे हैं। तो सुबह उठकर सबसे पहले मैं भगवान को नमस्कार करती हूँ, और करना भी चाहिए। अपने दिन भर की गलतियों के लिए हमें भगवान से क्षमा मांगनी चाहिए, उनका धन्यवाद करना चाहिए कि वो हम पर इस तरह अपनी दया बनाए रखें, हम पर अपना आशीर्वाद रखें। तो मैं उठ गई हूँ और लगा लिया है मैंने अपना चश्मा, और बच्चे थोड़े खुल गए थे तो उन्हें भी मैंने चादर से ढांक दिया है। और धरती पर उतरने से पहले मैं धरती माता के जो है नमस्कार ज़रूर करती हूँ। और टाइम देख सकते हैं, टाइम हो रहा है सवा चार और दिन है मंडे, आपने जैसे देखा घड़ी में। तो हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग हैं वो कहते हैं कि धरती पर पैर रखने से पहले धरती को नमस्कार ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि दिन भर हमारे पैरों के नीचे बहुत से छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े जीव आते हैं, तो जो हमारे पैरों से दबकर मर जाते हैं। हम जाने अनजाने ये जो है गलती करते हैं, तो इसके लिए हमें धरती माता से सुबह ही क्षमा मांग लेनी चाहिए। तो बस यही रीज़न है कि मैं उठती हूँ तो धरती माता को नमस्कार करती हूँ। और यहाँ मैंने जो है अपने लिए गुनगुना पानी कर लिया है और पीकर मैं घर में ही थोड़ा टहल लेती हूँ, क्योंकि जो बाहर है बहुत ही अंधेरा है, तो इस वजह से मैं बाहर नहीं गई थी। और वैसे भी इस टाइम बरसात का टाइम है तो बाहर कीड़े मकोड़ों का बहुत डर रहता है, कभी-कभी तो सांप भी निकल आते हैं। तो बस टहलने के बाद मैं चली गई हूँ फ्रेश होने के लिए, और हाथ मुँह धुलकर फ्रेश होकर मैं आ गई हूँ। और अब मैं बना लेती हूँ अपने लिए चाय। और उससे पहले यहाँ पर मैंने जो नाइट में है छोले हैं वो सोख कर कर रख दिए थे, तो उन्हें हम बॉईल होने के लिए रख देते हैं। तो कुकर में हमने जो छोले हैं वो डाल दिए हैं, साथ में डाल दिया है थोड़ा सा नमक और तीन चार मैंने लौंग डाल दी हैं, और साथ में थोड़ा सा पानी डालकर उन्हें हम बॉईल होने के लिए रख देते हैं। और साथ में हम जो है बनाएंगे अपनी चाय। तो अभी मैं सिर्फ अपने लिए ही चाय बनाऊंगी, क्योंकि अभी जो हस्बैंड हैं वो सो रहे हैं, तो उन्हें अभी जगाने से फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अभी काफ़ी टाइम है। तो अभी मैं सिर्फ अपने लिए ही चाय बनाऊंगी।
और जब तक हमारी चाय बनेगी तब तक मैं जो नीचे बर्तन हैं वो उन्हें लगा कर रख दूँगी और उसके बाद फिर चाय पीऊँगी। और अभी काफ़ी टाइम है, जब तक छोले जो हैं बॉयल होंगे तब तक मैं अपना जो वीडियो है उसमें वॉइस ओवर कर लूँगी। तो यही टाइम होता है, इस टाइम सब लोग सोए हुए होते हैं। अगर मैं जल्दी जाग जाती हूँ तो फिर जो मॉर्निंग में है मैं अपनी वीडियो की वॉइस ओवर कर लेती हूँ, और वरना तो फिर दिन भर घर में चहल पहल होती रहती है। अभी है वो चिल्लाता रहता है, बच्चे खेलते कूदते हैं और इस टाइम गर्मियाँ हैं तो पंखा कूलर चलता है तो उसकी आवाज़ें आती हैं। जैसा कि आप जानते हैं मेरा एक ही रूम है तो मुझे फिर वॉइस ओवर के लिए जगह नहीं मिलती है। तो थोड़ी देर मैंने चाय पीने के बाद फ़ोन वगैरह देखा था और अपना वॉइस ओवर वगैरह कर ली थी। उसके बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में और जो छोले हैं वो बॉयल हो गए हैं और बेटी को मैंने जगा दिया है और हस्बैंड भी जाग गए हैं। बेटी गई है फ्रेश होने के लिए, तो यहाँ पर मैं हस्बैंड के लिए चाय बना देती हूँ और जब तक बेटी है वो भी फ्रेश हो जाएगी। और हस्बैंड को चाय बनने के लिए रख दी है, साथ में हमने गैस पर कढ़ाई रख दी है, उसमें ऑयल डाल देंगे और ऑयल गर्म हो जाएगा उसमें हम जीरा डाल देंगे। जीरा चटकने के बाद हींग डाल देंगे और फिर जो हमने प्याज को चॉप करके रखा हुआ है वो डाल देंगे। तो जब तक जो बाबू है वो फ्रेश हो रही है तब तक मैं जो सब्ज़ी है उसको बनने के लिए रख देती हूँ। फिर जब तक वो बनेगी तब तक फिर मैं जो बाबू है उसको नहला दूँगी और जो चावल हैं वो रख दूँगी बाद में, सब्ज़ी बन जाएगी, चावल तो फिर बन जाते हैं। जब तक वो रेडी वगैरह होगी, ब्रेकफास्ट करेगी, तब तक जो है चावल बन जाएंगे। तो यहाँ पर जो है एक साइड चाय बन रही है और दूसरी साइड हम जो है वो मसाला भून लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी जो है आ, मसाले हैं वो अच्छे से मिला दिए हैं और उन्हें हम ढककर अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ऑयल अगर अलग नहीं हो जाता। और यहाँ पर जो है देख सकते हैं मसाले सभी भुन गए हैं अच्छे से। अब हमने उसमें छोले डाल दिए हैं और उसमें पानी डाल दिया है जितना हमें ग्रेवी रखनी है। तो छोले के साथ में बनाऊंगी चावल, उसी हिसाब से मैंने ग्रेवी रखी है और इसे ढककर हम अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्जी हमारी जो है वो पक गई है, उसमें हमने डाल दिया है गरम मसाला और जो गैस को है वो ऑफ़ कर दिया है। और इस साइड हमने रख दिए हैं चावल और सब्जी में हम डाल देते हैं कटा हुआ हरा धनिया। और यहाँ पर मैं आ गई हूँ बाबू को यूनिफॉर्म पहनाने के लिए, तो जल्दी से उसे यूनिफॉर्म पहना देते हैं। और आप देख सकते हैं अभी है वो अभी सो रहा है, तो जल्दी से हम बाबू को तैयार कर देते हैं, फिर उसको दे देंगे ब्रेकफास्ट करने के लिए। और जब तक वो ब्रेकफास्ट करेगी तब तक हम उसका जो है वो लंच पैक कर देंगे और बैग वगैरह देख लेंगे अच्छे से।
तो यहाँ पर जो है बाबू को मैंने यूनिफॉर्म पहना दी है, अब उसे हम शूज़ पहना देते हैं। तो वैसे तो वो अपने हाथ से सब काम कर लेती है, लेकिन बात वही है सुबह इतनी जल्दी रहती है और बच्चों के भरोसे छोड़ दो तो वो इतना धीरे धीरे हाथ चलाते हैं कि फिर लेट होने का डर रहता है, इसलिए उससे अच्छा है खुद ही कर दो तो वो ज़्यादा सही है। तो बाबू को रेडी करने के बाद मैं उसे जो है दूध और कॉर्नफ्लेक्स दे देती हूँ। आज वो दूध कॉर्नफ्लेक्स खाने के लिए बोल रही थी और थोड़े से मैंने जो बॉयल छोले हैं वो उसके लिए बचा दिए थे। उसे काफ़ी अच्छे लगते हैं क्योंकि नमक तो उनमें डला ही होता है तो खाने में उसे टेस्टी लगते हैं। वैसे भी वो बच्चों के लिए सही रहते हैं, हेल्दी होते हैं। तो वो मैंने दे दिया है और यहाँ उसका मैं लंच जो है वो पैक कर दूँगी। तो थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट रख दिए हैं और छोले चावल मैं रख दूँगी उसके लंच के लिए। तो मैं मिक्स कर देती हूँ क्योंकि जब तक उसका लंच होता है तब तक ठंडे हो जाते हैं तो वो मिक्स नहीं कर पाती है, तो वो मुझसे ही मिक्स करा कर ले जाती है। और घर पे भी जब भी वो चावल वगैरह खाती है तो मुझसे ही मिक्स कराती है, कहती है मम्मी मैं खुद से नहीं कर पाती हूँ तो मैं कर देती हूँ। तो यहाँ पर जो है मैंने उसका बैग भी अच्छे से चेक कर लिया है और पैक कर दिया है। वो चली गई है अपने पापा के साथ, आ, उसको वो मेन गेट तक छोड़ देंगे, वहीं जो है ऑटो वाले भैया आ जाते हैं। और इस टाइम आप टाइम देख रहे हैं, टाइम हो रहा है छः बीस। अब वो दस पंद्रह मिनट पहले ही चली जाती है। तो अब मैं आ गई हूँ फिर से किचन में और यहाँ पर जो दूध का भगोना है उसे मैंने खाली कर लिया है क्योंकि जब दूध वाले भैया आएंगे तो फिर तब तक मैं भगोना धुल कर रख दूँगी, क्योंकि छोटा वाला भगोना है उसमें पूरा दूध नहीं बन पाता है, तो ये मुझे पहले ही खाली कर कर रखना पड़ता है। तो उसमें थोड़ी जो मलाई वगैरह लगी थी वो मैंने खा ली थी। और अब जो कढ़ाई है हम उसे भी खाली कर कर रख देते हैं और बर्तनों को इकट्ठा कर देते हैं धुलने के लिए, फिर हम अपने जो है बाकी के काम करेंगे। तो जो सब्ज़ी है वो हमने निकाल दी है, चावल भी हम निकाल कर जो है छोटे बर्तन में कर देते हैं, क्योंकि बड़े-बड़े बर्तन घिरे रहते हैं तो उन्हें देख कर बड़ा बेकार लगता है। एक तो वो जगह इतनी घेरते हैं, उन्हें बार-बार इधर उठाओ उधर उठाओ, इससे अच्छा उन्हें छोटे-छोटे बर्तनों में पलट कर रख दो और बर्तन धुल कर रख दो तो बढ़िया रहता है। तो इधर रैक को मैंने साफ़ कर दिया है और जो खाना था वो उधर लगा दिया है ताकि हम बाद में किचन काउंटर को अच्छे से साफ़ कर सकें। और यहाँ पर जो बर्तन हैं वो हम धुल कर रख देते हैं। और आज मैंने बर्तन पहले ही धुल दिए हैं, झाड़ू मैं बाद में लगाऊंगी, झाड़ू पोंछा सीधा एक साथ लगा दूंगी। तो बर्तन हमारे धुल गए हैं और अब हम जो हमारा किचन काउंटर है उसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो मैंने जो टावल है उसको अच्छे से भिगा लिया है और उसे भिगाने के बाद हम उसी से अच्छे से गैस और किचन काउंटर को पोंछ देंगे।
और अच्छे से हम साफ़ कर देंगे। तो स्टैंड वगैरह हैं वो भी हम अच्छे से कपड़े से ही पोंछ देंगे। तो जब ज़्यादा मुझे लगता है कि गैस गंदी हो गई है, उस पर ऑयल वगैरह ज़्यादा हो गया है, तो मैं साबुन से साफ़ कर देती हूँ। और जब मुझे लगता है कि आज ज़्यादा गंदी नहीं है तो मैं ऐसे ही गीले टॉवल से ही साफ़ कर देती हूँ और वो साफ़ हो जाती है। तो बस यहाँ पे जो हमारी गैस है वो अच्छे से साफ़ हो गई है और किचन काउंटर को भी हमने साफ़ कर दिया है और जो कपड़ा है हमने धुलने के लिए डाल दिया है। और अब मैं आ गई हूँ रूम में। तो चादर वगैरह हैं वो घर ही कर कर रख देते हैं, जो भी सामान है वो अच्छे से सेट कर देते हैं और अपनी जो डेली की डस्टिंग होती है वो डस्टिंग कर लेते हैं और उसके बाद फिर हम झाड़ू लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने डस्टिंग वाला कपड़ा ले लिया है और जो बाबू की अभी की दूध की बोतल थी वो हम रखाए हैं रूम में और अभी है वो नीचे खेल रहा है, उसके पापा गेट पर बैठे हैं तो वो भी अपने पापा के साथ वहीं बैठा हुआ है। तो हमने बेड को जो है अच्छे से क्लीन कर दिया है और जो बेडशीट थी उसे भी अच्छे से सेट कर दिया है और अब हम लगा लेते हैं झाड़ू। तो जो मेरा रूम है वो आपने देखा है कि काफ़ी मतलब छोटा है और उसके हिसाब से सामान है वो ज़्यादा है, तो झाड़ू पोंछा करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है रूम में। तो आप देख सकते हैं मैं बैठकर यहाँ पर झाड़ू लगा रही हूँ। बैठकर मुझे झाड़ू लगाना सही लगता है क्योंकि खड़े होकर जो है इतने अच्छे से कूड़ा साफ़ नहीं हो पाता है और सामान ज़्यादा होता है तो उसके नीचे जब कूड़ा होता है तो वो फिर बैठकर ही निकालना होता है। तो मैं बैठ कर भी झाड़ू लगा देती हूँ, इससे अच्छे से जो कूड़ा है वो साफ़ हो जाए। तो हमारी जो झाड़ू है वो रूम में लग गई है और किचन में भी हमने झाड़ू लगा दी है और अब मैं पीछे आंगन में झाड़ू लगा रही हूँ, आप देख सकते हैं। और सामने जो ये आप देख सकते हैं ये लकड़ी की रैक हमने बनवाई थी, तो इसी पर मैं शूज़ वगैरह रख देती हूँ। और एक ऐसी ही रैक जो है किचन में रखी हुई है, आपने देखी होगी, जिस पर कि मसाले वगैरह के डिब्बे रखे हैं। तो ये दो रैक हमने बनवाई थी, एक हम शूज़ के लिए यूज़ कर ली और एक पे मसाले वगैरह रखे रहते हैं। यहाँ पर झाड़ू लगाने के बाद मैं आ गई हूँ अब पोंछा लगाने के लिए। तो जो है हम जल्दी से पोंछा लगा लेते हैं क्योंकि फिर मुझे जल्दी से नहाना भी है और आज मुझे पूजा भी करनी है क्योंकि आज मंडे है, सावन का पहला सोमवार है, तो उसकी मुझे पूजा करनी है। और हस्बैंड के जाने से पहले मुझे पूजा करने मंदिर पे जाना है। यहीं जो हमारे पार्क है उसी में ही मंदिर है, तो फिर अभी को लेकर जाना पड़ेगा अगर हस्बैंड चले गए थे तो इस वजह से जो है हस्बैंड के जाने से पहले ही पूजा कराऊंगी, तो अभी को नहीं ले जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है मेरा पोंछा लग गया है, रूम में भी लगा दिया है, किचन में भी लगा दिया है। और जो जो आंगन है उसमें हम वाइपर से पोछा लगा देंगे। तो यही मेरे डेली के काम होते हैं और सुबह जल्दी उठकर मैं ये जो काम है सब झटपट निपटा लेती हूँ। हाँ, डेली चार बजे नहीं उठती हूँ, कभी-कभी सवा चार, चा, साढ़े चार का टाइम हो जाता है, कभी-कभी पाँच भी बज जाता है। क्योंकि जब हम डेली किसी एक फ़िक्स टाइम पर उठने लगते हैं तो वो आदत हो जाती है और दस पंद्रह मिनट आगे पीछे जो आँख है वो अपने आप ही खुल जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं नहा धोकर आ गई हूँ अपने घर के बाहर बेल पत्र के पत्ते लेने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये छोटा सा बेल पत्र का जो पौधा है, यहाँ पे बहुत सारे बेल पत्र के पौधे हैं। तो बस मैं वही पत्ते तोड़ लेती हूँ भोलेनाथ पर चढ़ाने के लिए, क्योंकि सावन चल रहा है और सावन में भोलेनाथ को बेलपत्र चढ़ाना बहुत ही अच्छा होता है। और वैसे भी उन्हें तो बेलपत्र प्रिय होते हैं, तो हमेशा जब भी उनकी पूजा होती है तो ये चढ़ाया ही जाता है। तो बस वही मैंने यहाँ तोड़ लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर जो है ग्यारह पत्ते तोड़ लिए थे भोलेनाथ को चढ़ाने के लिए। और जो हस्बैंड हैं वो वीडियो शूट कर रहे हैं, गोदी में उन्होंने अभी को ले रखा है, इसलिए जो वो फ़ोन रहा है इतना हिल डुल रहा है। तो पत्ते तोड़कर मैं जाऊंगी पूजा के लिए। बस यहीं पे करूँगी मैं व्लॉग का एंड। आशा है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये आप देख सकते हैं ये हल्दी लगी हुई है। और तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.